आप लिखित परीक्षा में उत्तीर्ण हुए हैं सब, इसलिए आप में विषय का में, में पैठ तो है, प्रवेश आपका है, विषय आता है, लेकिन चूँकि चयन जो है बहुत थोड़े नंबरों के अंत पर अंकों पर होता है, बहुत कम मार्जिन रहती है उसमें, इसलिए उसके लिए थोड़ा सा साक्षात्कार के लिए विशेष हमें तैयारी करना चाहिए। कुछ हम आप तो सब जानते हैं, जो अब तक आपने आपके जो इस परीक्षा के कोर्स में है, PGT परीक्षा में, पूरा उसको देख लीजिए। मैं ये कहना चाहूँगा कि प्रायः वहाँ लोग पूछते हैं कि आप कोई श्लोक सुनाइए, तो जिस श्लोक को आप सुनावें वही श्लोक सुनावें जो आपको पूर्ण रूप से तैयार हो। पूर्ण तैयार माने एक तो उसका पाठ में, उसके वाचन में कहीं आप अशुद्धि न रह जाए पढ़ने में। प्रायः लोग जैसे संयुक्ताक्षर है तो उसको नहीं कहते, तेज प्रकाश नहीं कहना, तेज प्रकाश, तो संयुक्ताक्षर के पहले तो खींच के पढ़ना चाहिए। और उस श्लोक में आप देखिए कि इसमें कौन सा छंद है, उस छंद का लक्षण बताइए आप, और लक्षण संस्कृत में है उसको एक स्पष्ट कीजिए कितने प्रजाति होती है, उसमें कारक कौन है, संधि कौन है, माने उस श्लोक में पूरा व्याकरण का उसी से अगर आप अच्छा सुना देंगे तो उसी से तमाम प्रश्न प्रश्न होते जाएंगे। उसे कौन संधि है, उसमें समास है, कौन कारक है, कौन विभक्त जो है, और साथ ही साथ अधिक अच्छा रहे कि उसमें आपका नाटकीय गुण भी हो। और इसके साथ साथ हम ये कहना चाहेंगे कि श्लोक तो बढ़िया हो, पहला जो है प्रभाव ही पड़ता है। और हम अब तक जहाँ भी रहे हैं, चाहे लोक सेवा आयोग में रहे, चाहे बिहार कमीशन में रहे या राजस्थान में रहे, हमारा जो अनुभव ये ज़्यादा लोग श्लोक ही पूछते हैं, तो पहला जो प्रभाव उसी का पड़ता है, अमिट प्रभाव होता है, हिचकिए नहीं। और ये है मन में रख के जाइए कि जो पूछने वाला है वो भी तो आदमी नहीं है, वो ज़्यादा थोड़ा आप जानता है, घबराइए नहीं। प्राय होता क्या है कि हम जानते हुए भी वहाँ भूल जाते हैं, तो एक तो ये रखिए। और संधि, समास, कारक, कुछ प्रत्यय जो आपके कोर्स में है। अब इसका मतलब ये थोड़ो कि आप तब्यत तब्य नियर और कुछ मतवर्थी प्रत्यय और वो अण प्रत्यय इतने नहीं, जो आपके एल ग्रेड के प्रत्यय हैं साधारणता से वो भी पूछ जा सकते हैं, वो सती पूछ सकते हैं, साना जी पूछ सकते हैं, अक्तवा पूछ सकते हैं, अक्तवत पूछ सकते हैं। हालांकि TGT इसमें PGT में तो सब हैं, कृदंत में उत्तर कृदंत पूरा है, पूर्णंत है, तो उसको कर डालिए पूरा, देख डालिए। जो आप तैयारी आपकी है, बस आपको पंद्रह दिन है कुरु के दर्शन में तीनों दर्शन, और इस तुलना से माने सांख्य में कितने प्रमाण हैं, न्याय में कितने हैं, वेदांत में कितने हैं, और बौद्ध दर्शन में कितने हैं, सारा एक तो ये सब देख कंपैरेटिव करिए। और पहला हो सके तो हर दर्शन का पहला जो आपकी वो है मंगलाचरण पहला श्लोक है, वो जरूर याद रहे करेगा। मोटा मोटा पूरा उसको पढ़ डालिए। कुछ भाषा विज्ञान का जो सिलेबस है उसको भी आपको ज्ञान होना चाहिए, उसको बताएंगे। काव्य प्रकाश का प्रथम उल्लास तो बहुत आवश्यक है। काव्य प्रकाश के प्रथम उल्लास से खूब प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर आप कहीं से कह दिया सुनाइए आप कोई मंगलाचरण, और आपने नियत कृत नियम रहताम हलादिक में सुनाया आपने, तो फिर इसको फिर दोनों का कवि की सृष्टि अर्थात काव्य और ब्रह्मा की सृष्टि जो संसार है, इसमें दोनों तुलना करने पड़ेगा। और क्यों यहाँ पर भारतीय कबीर जयति, कौन सा अलंकार इसमें है, यहाँ व्यतिरेक है, इसको ही बताइए। और निर्मित जो है, निर्मित आ जाती, निर्मित के सब विशेषण द्वितीय वचन, नियत कृत नियम रहिताम, कैसा निर्मितिम, फिर नियत कृत नियम रहिताम हलादिक में, ये भी द्वितीय एक वचन है। अब हलादिक में जैसे आया, किसी ने सुनाया बताया, तो वो मैट प्रत्यय है। अब मैट में मैं बचता है, टहलंदम संज्ञा होता है, तो लादमय हो गया। अब लादमयी कैसे बन गया, तो आप बताओ कि जहाँ टित है, टित ढाणे द्वैसन से यहाँ पर गीप हो गया, तो लादाइक मई बना। अब निर्मित क्या है, निर्मित जो है स्त्रीलिंग है। अब निर्मित कैसे बना, निरुपसर्ग है, माधातु है, अक्तिन प्रत्यय है, तो निर्मित द्वितीय एक वचन है, तो ये सब स्त्रीलिंग द्वितीय एक वचन में जाए। कुछ स्त्रीलिंग मानते हैं टाप लगा कर, अजादस टाप से जो अजंत हलन अजंत है आजादगढ़ में उसको टाप हो जाता है। और कुछ के जो घी प्रत्यय वाले हैं उनका नदी की तरह चलेगा रूप, घी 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 वाले सबका। तो ये जो भी आप सुनाइए इनको बहुत स्पष्ट रूप से पूरा कोर्स में जितना है, अभी पंद्रह दिन बहुत है, और हो सके कि आपस में कुछ है दो चार अगर परिचित हैं तो उससे डिस्कस करिए। और संधि समास कारक तो जरूर देख लीजिए। कुछ शब्द रूप आपके हैं, धातु रूप जो आपके सिलेबस में हैं वो भी पूछ सकता है कोई आदमी। अनुवाद भी अब देखिए, अब इतनी जल्दी तो अनुवाद का अभ्यास नहीं हो पाएगा आपका, लेकिन शब्द रूप धातु देख लीजिए, कुछ अनुवाद तो आप पढ़े ही हैं, आखिर high school inter BA में किए संस्कृत ये रहे हैं, तो उसको भी देख लीजिए। हम और सबसे बड़ी भारी बात कि कभी वहाँ पर घबराना नहीं चाहिए interview में, साक्षात्कार में कभी भी घबराना नहीं चाहिए। साक्षात बिल्कुल निर्भय होकर जाना चाहिए, परमात्मा का स्मरण करके बिल्कुल जाइए। हमारा ख्याल है पूछने वाले भी सब ऐसे ही तो हैं, हम लोग जैसे कोई है थोड़ा बहुत वहाँ साक्षात आ गए भगवान के यहाँ से, सब मनुष्य हैं, सबको हम पूछे यहाँ बैठते हैं, पूछते हैं, और आप हमसे ज़्यादा हम तो यही मानते हैं कि हर विद्यार्थी परीक्षार्थी वो परीक्षा से ज़्यादा जानता है।
बस इन्हीं शब्दों के साथ सबके साथ हमारी शुभकामनाएं, सब लोग बढ़िया करिए।